अक्सर लोग कार्ड छापने का बिजनेस तो शुरू करते हैं पर वे सफल नहीं हो पाते, उन्हें नुकसान हो जाता है और वे थक हार कर अपना बिजनेस बंद कर देते हैं। दोस्तों, कार्ड प्रिंटिंग का बिजनेस शुरू करने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो चलिए आइए बात करते हैं उन्हीं के बारे में। पॉइंट नंबर वन, दोस्तों कार्ड छापने का बिजनेस एक ऐसा बिजनेस है जो कि साल भर एक जैसे नहीं चलता है, ये सिर्फ सीजन में ज़्यादा चलता है। जैसे कि जब ज़्यादा शादियाँ होने लगती है, जब शादियों का सीजन आता है तो ऐसे में ज़्यादा कार्ड छापने का जो है काम मिलता है, उस समय अच्छा पैसा कमा सकते हैं और बाकी टाइम जो है बिजनेस ठप हो जाता है या फिर कम चलता है। बाकी टाइम बहुत ही कम ऑर्डर मिलते हैं, बहुत ही कम कार्ड छपवाने वाले होते हैं, तो ऐसे में उनको नुकसान हो जाता है। यानी कि यह सीजनली बिजनेस है, यह शादियों में ज़्यादा चलता है और बाकी टाइम जो है बहुत कम चलता है। तो दोस्तों इस बात की जानकारी रखिए, इस बात का आप ध्यान रखिए, तभी शुरू कीजिए। तो यहाँ होता क्या है दोस्तों कि बहुत सारे लोग जो है लोन लेकर शुरू करते हैं और वे लोग घाटे में चले जाते हैं, क्योंकि कुछ समय तो यह बिजनेस अच्छा चलता है, फिर पैसा आने ही नहीं लगता, फिर वे लोन नहीं चुका पाते और पूरा जो है बिजनेस बर्बाद हो जाता है और उनको अंतिम में बंद करना पड़ जाता है। तो कभी भी लोन लेकर इसे ना ही शुरू करें तो बेहतर है। दोस्तों बहुत सारे लोग सोचते हैं कि कार्ड छापने का बिजनेस एक बहुत आसान बिजनेस है और इसमें मुनाफा बहुत अच्छा है, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। बिजनेस तो अच्छा है दोस्तों, लेकिन यह हर जगह नहीं चलता है। इलाका देख लीजिए कि वहाँ कंपटीशन कितना है, कौन से लोग कर रहे हैं, कितने लोग कर रहे हैं, यह बहुत महत्वपूर्ण है। तो पहले अपने इलाके में देख लीजिए कि पहले कौन-कौन कर रहे हैं, पहले लिस्ट बनाइए वे कितना जो है समय से कर रहे हैं, कितना उनके पास कस्टमर आते हैं और क्या वहाँ जो है मार्केट कैसा है, ये समझ लीजिए, रेट को समझ लीजिए, कितना में बिक्री हो रहा है, क्या कमाई हो रहा है, पहले सब कुछ जान लीजिए, इसके बाद जो है कंपटीशन में उतरिए। तो यह बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। दोस्तों यह बिजनेस शुरू करने से पहले इस बिजनेस की संपूर्ण जानकारी होनी चाहिए कि कैसे कैसे कार्ड का प्रिंटिंग किया जाता है, कैसे मैटर बनाया जाता है, कितने प्रकार के कलर होते हैं, कितने प्रकार के जो है कार्ड होते हैं, उनका साइज क्या होता है, ये सब तमाम जानकारी आपको पहले से होनी चाहिए। तो इसके लिए आपको जो है ट्रेनिंग लेना पड़ेगा या फिर किसी दुकान में या फिर किसी रिश्तेदार मित्र के पास आपको जो है जो भी यह बिजनेस कर रहा है उसके पास जाकर आपको यह सब सीखना पड़ेगा, तभी जो है बिजनेस सफल हो पाएगा, चल पाएगा। मान लीजिए कोई कस्टमर आपके पास आता है और वह कार्ड छपवाने के लिए बोलता है और अगर उसमें कुछ गड़बड़ी हो जाती है, कुछ मिस्टेक हो जाता है और अगर उसमें गलत कार्ड छप जाता है या फिर नाम वाम कुछ गलत हो जाता है, तो ऐसे में कस्टमर नाराज़ हो जाएगा और जो है बदनामी करेगा आपका, सिर्फ आपका जो है बुराई करेगा और ऐसे में मार्केट में फैल जाएगा ये बात और जो है इससे आपका नुकसान होगा, आपके पास कोई आना पसंद नहीं करेगा। तो दोस्तों ऐसे में अपनी छवि को बनाना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मार्केट पहले बनाइए, रेट सही लीजिए, शुरुआत में ही ज़्यादा पैसा जो है लोभ मत कीजिए, पैसा कमाने के बारे में मत सोचिए, कम रेट में काम कीजिए, कम कीमत पे काम कीजिए, जो है कस्टमर से जो है अच्छे से पेश आइए, नहीं तो जो है आपका बिजनेस बर्बाद हो जाएगा। पहले कस्टमर बनाने पर आपको ध्यान देना है, रेट सही रखना है, रेट ज़्यादा नहीं रखना है, यह बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है। दोस्तों बिजनेस में उतरने से पहले आपको सबसे पहले क्या करना है कि आप जहाँ भी रहते हैं उसके आसपास सबसे पास जो भी प्रिंटिंग का काम करता होगा आपको उसके पास जाना है और देखना है, पता करना है कि कितने ग्राहक आते हैं और वह कैसे मेंटेन करता है चीज़ों को, क्या उसमें खासियत है, क्यों लोग उसके पास आ रहे हैं और बाकी लोग के पास क्यों नहीं जाते हैं। यानी कि जिसका भी जो है बिजनेस अच्छा चल रहा है, जो भी आपके इलाके में अच्छा है, जो भी पैसा कमा रहा है, पहले समझिए, पहले जानकारी एकत्र कीजिए, उसके दुकान में जाइए, देखिए कैसे कैसे काम हो रहा है। आपको बहुत सारी चीज़ें नई नई पता चलेंगी, बहुत सारे राज होते हैं जिनको आपको जानना पड़ेगा, तभी जो है बिजनेस चलेगा। इससे आप अनुभवी बन जाएंगे और आपको आसान होगा। दोस्तों यहाँ पर खर्चों को कम करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों बहुत सारे जो फालतू खर्चे होते हैं उनको कम कीजिए, इससे तभी जो है आपके पास मुनाफा बचेगा। तो आप इसके लिए क्या कर सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा खुद काम करने की कोशिश कीजिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ दूसरों के भरोसे बैठ जाना है, आपको सारा काम खुद ही करने के लिए शुरू में शुरुआत करना है। आप खुद ही सारा काम आपको आना चाहिए और खुद ही शुरू में आप अपना काम करेंगे, नहीं तो ऐसे में आपको जो है नुकसान हो जाएगा। तो पैसा बचाने के लिए जो जो ज़रूरत है वो कीजिए और खूब मेहनत कीजिए। और दोस्तों लोन लेकर कभी भी इसे शुरू करने के बारे में मत सोचिए, नहीं तो आपको घाटा होगा। दोस्तों आपको शुरू में सब्र रखना है, आपके पास शुरू में ही कस्टमर नहीं आने लगेंगे। जब आप नया नया काम शुरू करते हैं तो लोगों को जानने में समय लगता है, तो ऐसे में आप सोचेंगे कि तुरंत कस्टमर आने लगे, अच्छा मुनाफा कमाने लगूँ, तो ऐसा नहीं होता है दोस्तों। यहाँ पर एक और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है जिसको आपको ध्यान रखना है कि आपको माल सस्ता से सस्ता खरीदने की कोशिश करना है। पेंट होता है, कार्ड होते हैं, इनको आपको खरीदना पड़ेगा। तो ऐसे में जो भी मटेरियल होते हैं जो कि जो कि यूज किया जाता है, उन सबको आपको खरीदने आना चाहिए। आपको कहाँ से लेना है सब पता होना चाहिए कि इसका मार्केट कहाँ है, कहाँ से आता है। तो ऐसे में आपको इसको सस्ते से सस्ते खरीदने की कोशिश करना चाहिए और आपको कई लोगों के पास संपर्क करना पड़ेगा, पता करना पड़ेगा कि आपको कहाँ सस्ता मिल रहा है सारा मटेरियल, आपको वहीं से जो है खरीदारी करनी चाहिए सारी चीज़ें। और दोस्तों कस्टमर को कैसे मैनेज करना है यह आना चाहिए। मान लीजिए कोई कार्ड पाँच रुपये में आप बेच रहे हैं और किसी दूसरे को बोल रहे हैं कि नहीं यह चार रुपये का है, तो आप किसी को पाँच रुपये में दे रहे हैं, किसी को चार रुपये में दे रहे हैं, तो ऐसी गलती मत कीजिएगा, नहीं तो कस्टमर दोबारा उसको पता चलेगा तो वो आपके जो है पास कभी नहीं आएगा कार्ड छपवाने के लिए। तो दोस्तों इस बात का खासा ध्यान रखिए, कभी भी किसी को धोखा मत दीजिए, सबके लिए समान रेट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि किसी को आप पाँच रुपये में दे रहे हैं तो किसी को चार रुपये में दे रहे हैं, ये गलती कभी भी मत कीजिएगा। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि अमीर लोगों से ज़्यादा पैसा ले लेते हैं और जो छोटे मोटे लोग होते हैं उनका कम में काम कर देते हैं, तो ऐसे में आपकी बदनामी होगी सिर्फ और कुछ भी नहीं होने वाला है और जल्दी ही आपको बिजनेस बंद करना पड़ जाएगा। तो इस बात का खासा ध्यान रखिए, कभी भी जो है ऐसे काम मत कीजिए। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।